चांद दिन पहले मैंने ये कलीम आजेज की एक गजल पड़ी उसके बारे में पढ़ते पढ़ते ये देखा कि जब इंद्रा गानी ने जो इंडिया की प्रधान मंत्री थी उस टाइम पे उनने एमर्जेंसी डिक्लियर कर दे थी 75 में तो उस टाइम में काफी कुछ होआ था काफी लीडर्स को जेल में भेजिया गया था काफी तनाव भरा माहूर था तो जब 15 अगस्ट को रेड़ फोर्ट में लाल किले में एक आजादी का जश्न मना जा रहा था तो कलीम एजयाज सहाब वहां थे और उन्होंने इसी गजल का एक शेर पढ़ा था और शायद शायद जो और्गनाइजर्स थे या जुन्होंने इन्शायर सहाब को बुलाया था शायद शर्म सार हुए हूंगे तो ये गजल कुछ इस तरह से है एही लहू पर गुजर आकात करो हो मुझसे ही अमीरों की तरह बात करो हो दिन एक सितम एक सितम रात करो हो वो दोस्त हो दुश्मन को भी तुम माद करो हो हम खाक नशी तुम सुखन आराए सरे बाम हम खाक नशी तुम सुखन आराए सरे बाम पास आके मिलो दूर से क्या बात करो हो हम को जो मिला है वो तुम ही से तुम मिला है हम और बुला दें तुम ही क्या बात करो हो यूं तो कभी मुफेर के देखो भी नहीं हो जब वक्त पड़े है तो मदाराद करो हो दामन पे कोई छींड न खंजर पे कोई दाग तुम कतल करो हो के करामाद करो हो बकने भी दो एजाज को जो बोले है बके है दीवान है दीवान इसे क्या बात करो हो